हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और ये एक क्लिप थी जो मुझसे छूट गई थी और इसके बारे में आपको सभी कुछ समझा दूँगी शादी की यही कि कैसे क्या हुआ था।
देव तुम्हारे पानी प्यार वापस कर दो।
पानी पिवा।
लियो कर लियो पानी तो है वो बना लो। हम्म?
लगा दियो मेहमान की तिलक कर
इन्हें कर दियो।
नेक तिलक लगा दियो मैंने
मेहमान के तिलक करियो मीठो मोड़ो करा दे।
देर रुक लियो। जी जी लगा दियो।
तो ये विदाई के बाद की वीडियो है। एक बार विदा करने के बाद दोबारा फिर इस तरीके से लौटाया जाता है। हमारे यहाँ होती है ये रस्म, लौटा के दोबारा फिर इनको उतारा गया है, फिर बैठाया गया है लाके थोड़ी सी देर, और पानी वानी पिलाया जाएगा, कुछ मीठा खिलाया जाएगा, कुछ इस तरीके से होता है। क्योंकि फिर इसके बाद क्या होता है, फिर आ, कभी भी तीन या पाँच दिन के बाद दोबारा से बुलाते हैं, लेकिन एक बार इसी तरीके से उलट फिर इसको यहीं से ही बोलते हैं। थोड़ी सी दूर विदा होके ये चली गई थी गाड़ी और फिर दोबारा से वापस की गई है गाड़ी। और पहले जब जाती है तो भाई बैठाता है और फिर ऐसे ही बिठा देते हैं। तो अभी बस ऐसे ही बिठा दिया है और मम्मी कुछ बातें कर रही हैं, कुछ समझा रही होंगी। और अभी हो गई है ये सोच लीजिए दोबारा की ये विदाई। और ये क्लिप मेरे साथ था, मेरे पास था, क्योंकि इनको डालने से क्या है, ये यूट्यूब पे हमेशा पड़े रहेंगे। तो ये सोचिए एक तरीके से जैसे हमारी याद है, इसमें सेफ़ है। और यहाँ पे बना रही हूँ मैं मटर पनीर की सब्ज़ी। और ये, ये मैं घर पे नहीं हूँ, दीदी के घर पे हूँ, समझाती हूँ सारा कुछ कैसे क्या, क्योंकि पहले मैं सोच रही थी, देखिए ये यहाँ पे हमने खीर भी बना के तैयार कर दी है। पहले मैं सोच रही थी ना कि मैं व्लॉग नहीं बनाऊँगी, तो इसीलिए मैं कल रात को आई थी, जैसे रात के समय आई थी। और अभी ये दूसरे दिन का सुबह का समय, टाइम भी आप देख सकते हैं कि नौ बज रहे हैं। और नौ बजे तक मैंने नहा धो लिया, सारा कुछ कर लिया। और मैं रात को इसलिए आ गई थी यहाँ पे दीदी के घर, क्योंकि सुबह सुबह फिर इतना जल्दी आया नहीं जाता। और दीदी के घर पे है आज पूजा, जो मेरी दीदी हैं, तो उनके यहाँ तो बस अभी यहाँ पे खाना पीना बना रही मैं मैं हेल्प कर रही थी थोड़ी सी, क्योंकि मैं रात को ही आ गई थी। तो इस वजह से दीदी झाड़ू पोछा ये सब में लगी हुई थी और मैं सुबह सुबह से बस नहा के और ये खाना पीना बनवाने में लग गई थी। तो यहाँ पे और पूजा के लिए, भोग के लिए जो प्रसाद बनाए वो अलग से बनाए सारा कुछ, और क्योंकि उसमें प्याज लहसुन ये सारी चीज़ें नहीं यूज की जाती हैं। तो दीदी की थी आज सालगिरह और ये मेरी दीदी हैं, शायद आप लोग जानते ही होंगे। तो बस आज इन्होंने अपने मंदिर में मूर्तियों की स्थापना करानी थी, तो आज एनिवर्सरी के दिन बोले ठीक है, यहाँ पे घर में पूजा पाठ भी हो जाएगा और ये मूर्तियों का स्थापना भी हो जाएगी। तो पहले ये मूर्ति थी ना, इनको पहले उसमें रख दिया गया था, रा, रात को रखनी थी लेकिन रात को नहीं रख पाए थे। नाच जो होता है, अनाज गेहूँ। और अभी इनका विधि विधान के साथ स्थापना की जाएगी, पूजा वगैरह सारा कुछ करा के। तो यहाँ पे मूर्तियाँ ला के रख ली हैं। और ये मूर्तियाँ थी राधा कृष्ण और लक्ष्मी गणेश जी की, क्योंकि ये पीतल की एक बार मूर्ति ले आई है ना तो फिर कभी न तो खंडित होती है, न उतरती हैं। तो इस बस वजह से दीदी लेके आई थी तो यहाँ पे पहले पंचामृत बना लिया गया है। इसमें दूध और घी शहद और दही और एक चीज़ और क्या डाल, डालते हैं, मुझे अभी ध्यान नहीं आ रहा, पाँचों चीज़ डाल के जो पंचामृत बनता है। तो बस उसी से इनका स्नान करा गया है, फिर साफ़ पानी से इनको नहलाया गया है, फिर उसके बाद चंदन वगैरह लगा के और अब इनका फुल श्रृंगार किया जा रहा है, ड्रेस वगैरह पहना के। और घर से आए थे मेरे मम्मी पापा आए थे घर से और ये इनके कॉलोनी के लोग हैं जो बैठे हुए हैं, पूजा में आए हैं, क्योंकि इसके बाद अभी कथा भी होगी जो सत्यनारायण भगवान की कथा होती है। तो बस यहाँ पे पंडित जी पूजा पाठ वगैरह सारा करा रहे हैं और अभी इनका देखिए श्रृंगार भी हो चुका है और मैं आपको बाद में दिखा दूँगी, बहुत प्यारी लग रही थी मूर्तियाँ। पूरा श्रृंगार होके देखिए, बाल वगैरह सारा कुछ लगा दिया है अच्छे से, पूरी तरीके से राधा जी को और कृष्ण को तैयार कर दिया है। और अब इनको फूलों की माला वगैरह पहनाई जाएँगी और यहाँ पर चौकी लगा ली थी पंडित जी ने, क्योंकि उसके लिए चौकी इसी तरीके से लगाई जाती है जो सत्यनारायण भगवान की कथा होती है और उसमें केले के पत्ते, केले का उपयोग, ये सारी चीज़ें होती हैं।
और कौन से नक्षत्र में इस कथा को करें? वे आपने हमें विधि विधान बतलाया महाराज। और पूजा की आपने, पूजा पाठ की सामग्री आपने हमको बतलाया।
तो यहाँ पे पंडित जी कह रहे थे कथा, और कथा कहने में तो आप सभी को पता है, जो जानते होंगे सत्यनारायण भगवान की कथा में एक से दो घंटे लग जाते हैं, क्योंकि इसमें पाँच अध्याय होते हैं और पाँच अध्याय में सबसे बड़ा होता है जो कलावती वाली जो कथा है वो काफ़ी बड़ी होती है। तो बीच बीच में पंडित जी यहाँ पे कीर्तन कराते जा रहे थे और कथा कराते जा रहे थे। तो बस आज थोड़ा सा पूजा पाठ में सारा कुछ काम धाम छोड़ के घर पे मैं आ गई। यहाँ पे वैसे काफ़ी सारा शादी का वैसे निमट गया, लेकिन फिर भी काम अभी काफ़ी है और मुझे बस जल्दी लगी है क्योंकि मुझे जाना भी है। आज मैं यहाँ से जाऊँगी ना, उसके बाद दीदी घर से जाएँगी, जो बड़ी वाली ननद है अभी वो घर पे रुकी हुई हैं, तो उनको विदा करना है, शादी से अभी जाएँगी वो। तो अभी जैसे पूजा समाप्त होगी।
और प्रणाम के कहने लगे कि राजन आप इतनी दुखी अवस्था में क्यों बैठे हो? क्या करना आप हमसे? कि महाराज हमारे यहाँ परिवार महल था, अब चारों ओर जल ही जल है। हमारा प्रभु का पाठ पूजन करिए, संकल्प करिए महाराज। तो ब्राह्मण बंधु की कही बात को राजा ने अवश्य करी। उसी जंगल में गए और उसी बरत के पेड़ के नीचे बैठकर बाबा के मुखवाणी द्वारा श्री सत्यदेव नारायण भगवान की कथा सुनने लगे।
श्री हरे ओम गौरी गणपतिभ्यो नमो नमः स्वाहा। जो उंगली ने ऊपर कर लो। ओम उग्र नरसिंहाय विद्महे वज्रनखाय धीमहि तन्नो नरसिंह प्रचोदयात् स्वाहा। नारायणाय विद्महे।
तो कथा संपूर्ण हो गई थी, उसके बाद कर लिए यहाँ पे यज्ञ की तैयारी और नीचे से टाइल्स वगैरह थी, इसी वजह से इस तरीके से कुछ जुगाड़ करना पड़ा है। नीचे ईंटें रखी हैं, फिर उसके ऊपर तसला रखा है और इसमें बालू मिट्टी भर के जब आम आम की लकड़ी हो हवन करने के लिए या फिर वन की लकड़ी हो अशुद्ध मानी जाती हैं, चंदन वगैरह की तो कहाँ से उतनी बहुत महँगी आती हैं, लेकिन आम की और वन की सही रहती हैं। तो यहाँ पे होगी बस अभी सब लोगों ने सामग्री वगैरह पाँच पाँच बार छोड़ दी है, इसके बाद होगी अभी यहाँ पे जो संपूर्ण वाली जो आहुति होती है वो होगी और उसके बाद पूजा संपन्न हो जाएगी और इसके बाद
पूर्ण मातृभ्यो नमो नमः स्वाहा।
फिर ये
बना दू ओम घृतकुमार से घृतदेव नाड़भ्यो नमो नमः स्वाहा। ऊपर लंबो लंबो और ऊपर।
जय।
थोड़ा सा घी और मंगवा दी।
हरे स्वामी जय जगदीश। तो यहाँ पे की जा रही है आरती और आरती करने के बाद आहुति लग चुकी है, पूजा पूरी संपन्न हो चुकी है और बस इसके बाद प्रसाद वितरण होगा और पूजा हो जाएगी। और फिर अभी जो मंदिर है, मंदिर में इन मूर्तियों को इस तरह स्थापना कर दिया जाएगा। ये देखिए, अभी ना कितने सुंदर लग रहा है, मंदिर भी अच्छा लग रहा है और मूर्तियाँ भी काफ़ी अच्छी लग रही हैं। तो ये दीदी का मंदिर है जो एक साइड अलग से है, अलग से इसका छोटा सा बनवाया हुआ है। घर में पूरा रूम रूम तो नहीं है, छोटी सी जगह पूजा के लिए है। ये देखिए, और इसमें ये रखा हुआ है मंदिर और ए, कुछ इस तरीके से मूर्तियाँ लग रही हैं, काफ़ी सुंदर लग रही थी। और इसके बाद फिर मैंने कुछ भी नहीं वीडियो बनाया, मैं सीधे चली गई थी, बस खाना खाया, दो चार बातें की। आ, मम्मी तो लेट से आई थी मेरी, तो मैं बातें भी नहीं कुछ कर पाई थी और चली गई थी घर। फिर दीदी को विदा किया। फिर अभी मॉर्निंग का टाइम है और जितना भी आप इधर उधर कपड़ा पड़ा हुआ देख रहे हैं ना, ये सारा धुला हुआ है, लेकिन इतना टाइम मुझे नहीं लग पाया कि मैं इसको सेट करके रख दूँ, क्योंकि नए कपड़े हैं ज़्यादातर है तो सारे अंदर रखने हैं। तो सुबह के बजे हुए थे अभी साढ़े छः, मैंने आपको टाइम दिखाया ही था। और सुबह का बस घर की झाड़ू लगा दी आँगन वगैरह की और चाय वगैरह पी लिए। और चाय वगैरह पी के बच्चों को दूध पिला के बस अभी मैं लग गई हूँ। ये कपड़े वगैरह आज मुझे ये करना ही है क्योंकि रूम बुरी तरीके से सारा फैल रहा है। तो बस अभी इनको सारा कुछ वो कर दूँगी और <laughs> दो तीन दिन से ये वीडियो भी चल रहा है, इसको भी मैं बंद कर दूँगी। और ये साड़ी थी ना दीदी ने दी थी, तो बस मैं खोल के देख रही थी। आ, तैयार करना था लेकिन अभी बाद में करूँगी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट।